Hey everyone, I am Neha. Welcome to our YouTube channel Exam Topper. So student, आज का हमारा टॉपिक है भारतीय संविधान के स्रोत, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो इम्पॉर्टेंट रहेगा, वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए। टॉप थर्टी क्वेश्चन मैं इस वीडियो में लेकर आई हूँ और एक क्वेश्चन होगा जिसका आंसर आप सभी को करना होगा कमेंट बॉक्स में। फ्री PDF के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, Exam Topper. ओके, यदि वीडियो आपको अच्छी लगती है तो like, share, comment and channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास हैं, इस प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो इस प्रावधान को लिया गया है कनाडा से। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए अवशिष्ट शक्तियां जो हैं वो केंद्र सरकार के पास होती हैं, तो इस प्रावधान को कनाडा से लिया गया है। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला है, निर्वाचित राष्ट्रपति उस पर महाभियोग का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो भाई ये जो प्रावधान है ये लिया गया है अमेरिका से, यानी कि यूएसए से। निर्वाचित राष्ट्रपति या उस पर महाभियोग का प्रावधान जो है ये अमेरिका से लिया गया है। नेक्स्ट, उपराष्ट्रपति के पद को किस देश से लिया गया है? तो ये भी अमेरिका से लिया गया है। ओके, अमेरिका की कैपिटल वॉशिंगटन डीसी है। जो बाइडेन राष्ट्रपति हैं, कमला हैरिस जो कि भारतीय मूल की हैं, ये पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी है अमेरिका की। करेंसी डॉलर है, आप सभी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ एवं राज्य के बीच शक्ति विभाजन के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो इस प्रावधान को लिया गया है कनाडा से। Correct answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट, समवर्ती सूची का प्रावधान किस देश से लिया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो राइट आंसर ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। समवर्ती सूची के प्रावधान को ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। नेक्स्ट, गणतंत्रात्मक व्यवस्था को किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया है फ्रांस से। ऑप्शन नंबर सी याद रख लेना है, फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। नेक्स्ट, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को किस देश से लिया गया है? तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को लिया गया है जापान से। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो, याद रख लेना है आप सभी को। ओके, टोक्यो। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पर महाभियोग के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर अमेरिका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, अमेरिका को हम यूएसए के नाम से भी जानते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्देशिका का विचार का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो ये भी लिया गया है अमेरिका से, यानी कि यूएसए से। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। अगला है, एकल नागरिकता के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? यह भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सॉरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि एकल नागरिकता का प्रावधान किस देश से लिया गया है। तो ये लिया गया है ब्रिटेन से। ओके, देखिए एकल नागरिकता होती क्या है? यदि कोई व्यक्ति भारत, जैसे कि भारत से जाकर विदेश में जाकर जो है रहने लगता है, ओके, तो अगर वो विदेश की नागरिकता ले लेता है तो ऑटोमेटिक जो है उसकी भारत की नागरिकता ख़त्म कर दी जाएगी। ओके, तो भारत में केवल एकल नागरिकता का प्रावधान है कि जो भारत का व्यक्ति है या तो केवल भारत का ही नागरिक बन के रहे या फिर किसी अदर कंट्री का। ओके, अगला क्वेश्चन है, परमाधिकार लेख का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो परमाधिकार लेख का प्रावधान ये भी लिया गया है ब्रिटेन से। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला है, नीति निर्देशक सिद्धांत के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। देखिए क्वेश्चन सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो ज़्यादा बार एग्जाम में पूछे गए हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जो हर बार रिपीट होते हैं। तो आयरलैंड से लिया गया है नीति निर्देशक सिद्धांत के प्रावधान को। अगला है, द्विसदन वाद व्यवस्था के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया है ब्रिटेन से। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, विधायी प्रक्रिया को किस देश से लिया गया है? तो इस प्रक्रिया को भी ब्रिटेन से ही लिया गया है और ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला है, केंद्र एवं राज्य के बीच संबंध तथा शक्तियों के विभाजन के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो ये लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तावना को कहाँ से लिया गया है? तो प्रस्तावना को लिया गया है अमेरिका से, यानी कि यूएसए से। Option number A. Next question है, मंत्रिमंडल प्रणाली को किस देश से लिया गया है? तो मंत्रिमंडल प्रणाली को लिया गया है ब्रिटेन से। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला है, संविधान की सर्वोच्चता के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो इसको भी अमेरिका से ही लिया गया है। Okay, option number B. Next है, राज्यपाल के पद को कहाँ से लिया गया है? तो जो राज्यपाल का पद है इसको लिया गया है भारत सरकार अधिनियम 1935 से। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। और देखिए जो बैकग्राउंड वॉइस आ रही है उसको इग्नोर कीजिएगा थोड़ा, ओके, क्लास पे फोकस कीजिए। न्यायपालिका की स्वतंत्रता के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो इसको लिया गया है यूएसए से, यानी कि अमेरिका से। ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल की व्यवस्था के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो इसको लिया गया है आयरलैंड से। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकार को किस देश से लिया गया है? तो जो मौलिक अधिकार है इसको लिया गया है अमेरिका से, यानी कि यूएसए से। अच्छा, मौलिक अधिकार क्या होते हैं? तो देखिए मौलिक अधिकार वो होते हैं कि आप कुछ भी कर सकते हैं, कहीं भी घूम सकते हैं, कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है वो आप नहीं बोल सकते जो व्यक्तियों को बुरा लग जाए, ठीक है। बोलने की स्वतंत्रता है आपको, मगर ऐसा कुछ नहीं बोल सकते जो सामने वाले व्यक्ति को बुरा लग जाए। कहीं भी घूम सकते हैं, लेकिन ऐसी किसी की प्राइवेट जगह पर नहीं मतलब घुस सकते हैं। घूमने का मतलब ये है कहीं भी घूमिए, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, संसदीय विशेषाधिकार को किस देश से लिया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा Britain, option number A. Okay, next है, राज्यसभा में सदस्यों के निर्वाचन की प्रक्रिया को कहाँ से लिया गया है? तो ये दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, ऑप्शन नंबर ए।
देखिए मोस्टली जो क्वेश्चन मैं बता रही हूँ वो आ, उनका आंसर क्या बन रहा है, ब्रिटेन या तो अमेरिका, है ना। तो कंफ्यूज तो खैर हो ही जाते हैं, लेकिन थोड़ा अगर आप माइंड लगाकर पढ़ेंगे, कंसंट्रेट करके, तो सभी क्वेश्चन आपको इजीली याद होंगे। और वीडियो यदि अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कोई भी न्यू है तो। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तावना में सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय का आदर्श किस देश से लिया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पर रसिया हो जाएगा, यानी कि रूस, option number A. Next question है, संविधान में उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की जो विधि का प्रावधान है वो कहाँ से लिया गया है? तो ये भी लिया गया है अमेरिका से। ओके, उच्चतम या फिर उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की विधि का प्रावधान। अगला है, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा स्रोत कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है भारत सरकार अधिनियम 1935 से। ओके, वित्तीय आपात के प्रावधान को कहाँ से लिया गया है? तो वित्तीय आपात के प्रावधान को लिया गया है अमेरिका से, यानी कि यूएसए से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि के विधि का शासन के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा Britain, option number A. Okay, next and last question, आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का निलंबन के प्रावधान को किस देश से लिया गया है? तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, जर्मनी। अच्छा, मूल अधिकारों का निलंबन क्या होता है? तो देखिए, यदि भारत में किसी भी तरह का आपातकाल लगा हुआ है, जैसे कि भारत पर किसी अदर कंट्री का आक्रमण या फिर आ, भारत में कोई आपसी ही कोई मतलब ऐसा कुछ मुद्दा चल रहा है जो बहुत ही डेंजर, मतलब ऐसा कुछ आक्रमण टाइप, आंदोलन टाइप, तो उस टाइम पे आप अपने मूल अधिकारों को का जो है हक नहीं जमा सकते हैं। ये यानी कि आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का निलंबन इसी को कहा जाता है, जो कि जर्मनी से लिया गया है। एक क्वेश्चन जिसका आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, मौलिक कर्तव्यों का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो शायद मैं बता चुकी हूँ ये क्वेश्चन, तो ये कॉपी नहीं करना है आपको कहीं से भी, डायरेक्ट आंसर कीजिएगा, गूगल यूज़ नहीं करेंगे आप। ओके, तो कमेंट बॉक्स में आंसर करिए इसका सभी लोग, आपकी ही प्रैक्टिस अच्छी होती है। मैं काफ़ी दिन से मैं देख रही हूँ कि आप लोग कम जो है कमेंट बॉक्स में आंसर कम करते हैं जो मैं होमवर्क के लिए क्वेश्चन देती हूँ, तो इससे आप ही का भला होता है, आप ही की प्रैक्टिस अच्छी होती है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आंसर करने की कोशिश किया करिए, चाहे कॉपी कर लीजिए आप कहीं से, मगर आंसर ज़रूर करिए, क्योंकि इससे आपको याद होगा, आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी। ओके, वीडियो यदि अच्छी लगी है तो like share comment and channel को सब्सक्राइब कीजिए। PDF के लिए टेलीग्राम चैनल है हमारा Exam Topper, उसको ज्वाइन कर लीजिए, सभी वीडियो के PDF आपको मिल जाएंगे। जितनी वीडियो मैंने Exam Topper पर अपलोड करी हैं उन सभी वीडियो के PDF पड़े हैं Exam Topper, जो कि हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कीजिए, आपको सभी PDF फ्री में एकदम मिल जाएंगे। और हाँ, टॉपिक सजेस्ट करते रहिए मुझे, मैं लाने की पूरी कोशिश करूँगी। अब आपको मिलती हूँ नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.